स्टूडेंट कैसे आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोग के एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। और जैसा कि हमने आपसे वादा किया है कि आपके मैथ का 101 टॉप क्वेश्चन, 101 मैथ का टॉप क्वेश्चन, 101 आपका साइंस का टॉप क्वेश्चन और 101 आपका सामाजिक विज्ञान का टॉप क्वेश्चन कराएंगे। और इसी क्वेश्चन में से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। हमने आपको बता रखा है, यदि मेरा वीडियो आप लोग रेगुलर देखते होंगे तो आप सभी को पता होगा, या आप लोग नए व्यूअर हैं तो अभी पता कर लो चला। देखो, हमने आपको बताया था सर कि टॉप क्वेश्चन सब्जेक्टिव वाला जो सब्जेक्टिव में लड़ेगा, टॉप 101 प्रश्न हम आपको कराएंगे। कौन कौन सब्जेक्ट का? मैथ का, साइंस का और सामाजिक विज्ञान का। और इसी में से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, हमने आपको बता रखा है। ठीक है सर। तो अभी का जो वीडियो है, अभी का जो वीडियो है ये, तो ये जो टॉप 101 प्रश्न कराया जाएगा मैथ का, साइंस का और आपका एसएसटी का, तो ये किस क्लास में कराया जाएगा? तो इसका नाम रखा गया है sir capsule class. Capsule class, capsule खा लो, कैप्सूल खा लो, काम हो जाएगा एकदम, तुम्हारा बीमारी दूर हो जाएगा। ठीक है। आ, आ, तुम बीमारी है ना कि सर कौन लड़ेगा, कितना लड़का बोलता है एग्जाम में कौन क्वेश्चन आएगा, हई आएगा, हई लड़ जाएगा, हई लड़ जाएगा। नहीं, कुछ नहीं, तो कुछ नहीं करना है। तुम्हारी बीमारी है ना, और तुम्हारी बीमारी का दवा लेकर आए हैं कौन सी? कैप्सूल का लाश। कैप्सूल खाओ बीमारी दूर, बस कैप्सूल खाओ बीमारी दूर। तो अब देखो अभी का जो वीडियो है ना, वो कैप्सूल क्लास मैथ वाला है और मैथ वाला part 3 वीडियो है, part 3 वीडियो। इसका मतलब सर कि हमने 2 वीडियो बनाकर डाल चुका है हमने, अभी तक आप नहीं देखे हैं, जाइए तुरंत देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद तुरंत उस 2 वीडियो को देखिएगा, क्योंकि उसमें जितना प्रश्न है ना वो काफ़ी मस्त भी भी प्रश्न है सर, काफ़ी शानदार प्रश्न है, वही प्रश्न आएंगे आपको। इसलिए आप कैप्सूल क्लास की एक भी वीडियो मिस करते हैं, इसका मतलब कि आप अपने ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, क्योंकि ऐसे प्रश्न आएंगे और प्रश्न आपको ये सब कल करके जाइएगा तो वहाँ आपसे सब क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। इससे क्या होगा, आपका रिजल्ट अच्छा आएगा, आपका ज़िंदगी बन जा बन जाएगा, आपका फ्यूचर सही होगा। तो कैप्सूल क्लास के एक भी वीडियो आप मिस करते हैं तो सबसे बड़ी गलती करेंगे आप लोग। आया समझ में? तो अब देखो ये जो वीडियो है ना, ये भाग तीसरा वीडियो है। इसका पहले हमने 2 वीडियो बना दिया है मैथ वाला कैप्सूल क्लास का, उसका सर प्ले लिस्ट हमने बना दिया है। हाँ, प्लेलिस्ट बन गया है, प्लेलिस्ट में जाकर चेक करोगे ना तो वहाँ सबके वीडियो एक साथ मिल जाएगा, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा पार्ट वन पार्ट टू करके, वहाँ से जाकर हटा के दाब देना और देख लेना सब वीडियो पार्ट टू और पार्ट वन। पहले इस वीडियो को देखो पहले, तब जाकर वो देखना, ठीक है। चलो क्वेश्चन देखते हैं। हमने आपको बताया था कि सर प्रत्येक आपके भाग में, प्रत्येक वीडियो में आपको दस क्वेश्चन कराएंगे लॉलीपॉप वाला। लॉलीपॉप का मतलब ना वही क्वेश्चन आएगा, उससे बाहरी नहीं आएगा, उसके पास पावरे नहीं है बोर्ड के पास बाहरी पूछने का, उसके अंदर से पूछेगा, ठीक है। तो देखो आज का प्रश्न बोल रहा है ना मैथ का कि एक बक्से में सात लाल रंग एवं आठ काली गेंद है। एक कोई बक्सा है चला, उसमें सात गो लाल रंग का गेंद है और आठ गो करिया बिया। उस बक्सा में से ना बोल रहा है कि बक्से में से एक गेंद यादृच्छा निकाल जाता है तो काले गेंद होने की परीक्षा, यानी एक गेंद निकाल रहे हैं आंख मुदिया के, आंख मुदिया के एक गेंद काट लिए, कौन गेंद आया सूरा, करिया आया कि लाल आया, इसका बताना है प्रायिकता, इसका बताना है प्रोबेबिलिटी क्या है सर। काफ़ी शानदार सवाल है, हमको पता है कि आप अपना ये इसको बहुत कम समय में निकाल सकते हैं, लेकिन काफ़ी आसान सवाल है ये, ठीक है। ये, ये, लेकिन यहाँ पर जो ना ये पूछा है सब्जेक्टिव में, तो कुछ ना कुछ तो यहाँ पर लिखेंगे ना, अगर डायरेक्ट आंसर भर देंगे तो चार नंबर गियर ठोकेगा वो, आ, कौन नंबर देगा, जीरो नंबर देगा मास्टर बा जो चेक करेगा कॉपी है। इसलिए सब्जेक्टिव प्रश्न में कुछ ना कुछ हमको लिखना पड़ेगा सर, नहीं तो ये ऑब्जेक्टिव में आता तो इस क्वेश्चन को हम धुआं धुआं कर देते हैं हम लोग। धुआं धुआं मतलब ऐसा ही इसका आंसर दिखाई दे रहा है, एकदम इजी टाइप का क्वेश्चन है ये। चलो देखो लिखेंगे सर, बोलेंगे कि देखो यहाँ पर लाल रंग का गेंद, लाल रंग का गेंद रे भैया, लाल रंग का गेंद कितना है बताओ, सात गो है, कई गो है, सात गो। ये काली गेंद कितना है, इसका आंसर बताओ आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताओ। काली गेंद का कई गो है बताओ भाई, काली गेंद, काली गेंद कितना है, काली गेंद की संख्या बताओ, आठ गो है, ठीक है। सात गो लड़की भी या आठ गो करीबी भी या, तो अब कहता कुल परिणामों की संख्या, कुल परिणामों की संख्या, परिमाणों, परिणाम, कुल परिणामों की संख्या, परिणामों की संख्या निकाल लेंगे, परिणामों की संख्या एंड कुल यहाँ पर कितना आएगा, आठ सात पंद्रह हो जाएगा। अब सर देखो, अब बोल रहा है ना कि काले गेंद जिसको कहेगा ना सर उसी को ऊपर कर देना है। हाँ देखो काली गेंद, काली गेंद, काले गेंद आने की प्रायिकता, काले गेंद आने की प्रायिकता होने की, आने की प्रायिकता, आने की प्रायिकता, इसे आप लोग पी कर सकते हो सर, पी ई, ठीक है।
बराबर क्या हुआ, काली गेंद। यानी जो पूछा है सर उसके संख्या ऊपर और नीचे का रहेगा सगर, टोटल रहेगा जितना है। तो टोटल कितना है देखो, कुल परिणामों की संख्या कितना है आपके पंद्रह है, तो नीचे आराम से लचका करके पंद्रह, ठीक। और जो पूछा है काली गेंद, तो काली गेंद की संख्या कई गो है रे, कई गो है रे, आठ गो है, ऊपर आठ गो। लो यही तोहरे आंसर बा हो, यही हमारे आंसर है, आंसर आ गया सर। और इस तरह का प्रश्न आपकी एगो आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि रहेगा। और ऐसे ऐसे क्वेश्चन को हम लोग को बनाना है सर, आपके क्वेश्चन डबल रहेंगे सर, तो हम लोगों को जो क्वेश्चन एकदम लूज टाइप का रहेगा, लूज रहेगा प्रश्न, उसी को हम लोग को सॉल्व करके आना है। ये नहीं कि गए आ देख लिए बड़का बड़का फार्मूला है, इतनी लग, लगने वाला सूत्र है, उसी को जाकर हिचो हिचो करने लगा, जैसे तू हिचो हिचो करेगा ना तो पीछो पीछो हो जाएगा तू। तो बड़े प्रश्न पर ध्यान नहीं देना हमको, जो एकदम लॉलीपॉप पा टप टप का प्रश्न उसी को हम लोग को सॉल्व करना है। खचाक से सॉल्व करेंगे, सॉल्व हो जाएगा। अब मैथ में सर देखिएगा, एग्जाम में बैठिएगा ना तो मैथ में टाइम मैनेजमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैथ में आप लोग टाइम मैनेजमेंट नहीं करेंगे ना तो मैथ बनाएंगे तो आपको टाइम ही नहीं मालूम चला जाएगा कहाँ से क्या गया, इसलिए आप लोग टाइम देखते रहिएगा। और अब ये से आप लोग प्रैक्टिस कीजिए कि आप लोग तीन घंटे के अंदर कर पा रहे हैं कि नहीं। ये कोई मॉडल सेट उठाइए, कोई भी आप, आप लिए होंगे मॉडल पेपर तो उससे एक उठाकर सॉल्व कीजिए और टाइम देखिए कितना मिनट लग रहा है हमारा, कितना घंटा लग रहा है। तो टाइम मैनेजमेंट करना काफ़ी ज़रूरी है सर, ठीक है। चलो देखो तो ये आपका हो गया आंसर। अच्छा ये सर एक हमको बात बताइए, आठ बटा पंद्रह आ गया। अब आप बताओ कि अगर मैं बोलूँ कि यहाँ पर लाल गेंद यहाँ पर मान लो दस गो है और यहाँ पर काली ए, ए, आठ बारह गो क्या है काली गेंदे, तब इसका आंसर क्या होगा सर? तब क्या होगा? कहोगे सर कि लाल रंग दस गो बिया तो एक दस गो आ एक बारह गो आ दोनों को जोड़ला पर कई गो बाईस गो है ना, बाईस गो। आ काली गेंद निकालने के पूछा था तो नीचे कितना आ गया, बाईस गो आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ऊपर कितना है, ऊपर कितना है आपका, काली बोल रहा है तो काली कितना है, तो काली आपका कई गो है, बारह गो है, बारह भरेंगे सर, ऐसे कटियाएंगे तो कटियाओ ग्यारह बार में, आ, आ, ये कितना बार में, हाँ छः बार में, तो ऊपर कितना आ गया आपका छः बाटा ग्यारह आंसर हो जाएगा सर। आया समझ में? अब देखो इसमें लड़का भकुआता कहाँ है, हमने इस प्रश्न को कराया सर, और हमने यहाँ पर आप लोगों से कहा है कि इसी में प्रश्न आएंगे, ऐसा ही प्रश्न आपके आएंगे। अब कहेगा लड़का सर, मान लो इस टाइप के प्रश्न आ गया, और लड़का कहेगा सर आप जो क्वेश्चन कराए थे ना वो क्वेश्चन नहीं आया था। साफ तो भौंकिया गया है, तो बकलोल है। हम बोले हैं ना कि यही प्रश्न में रहेगा, यहाँ पर अंकवा चेंज कर देगा। तो बताओ, हमने अभी आपको पहले यहाँ पर एक अंक दूसरा अंक देकर के यहाँ पर आंसर लेकर आया था आठ बट्टा पंद्रह। तो अगर इस सिस्टम आपको पता है तो इस पर कोई भी अंक को चेंज कर दे तो क्या आप छोड़ेंगे? यहाँ पर दस का जगह पर सौ दे दे या पचास दे दे, कुछ भी दे सकता है, तो क्या आप छोड़ोगे बाबू? नहीं छोड़ोगे ना, मार करके तूर तार दोगे इसे। तूर तार के मतलब क्या कुछ कि इसको बना देंगे हम लोग, ठीक है। तो ये ध्यान देना इस बात को। चलिए देखते हैं आपका नेक्स्ट सवाल क्या है, इसका दूसरा सवाल क्या है सर, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए सर, क्वेश्चन नंबर दूसरा बोल रहा है ना, इस वीडियो का दूसरा वीडियो दूसरा प्रश्न है। तो क्वेश्चन दूसरा देखिए सर, इस वीडियो का आपका सेकेंड सवाल है, बोल रहा है कि आठ सेंटीमीटर वाले दो घन बराबर से जोड़ दिए गए हैं, तो परिणामी जो घनाभ होगा उसका पृष्ठ क्षेत्रफल एवं आयतन निकालना है चेला। काफी शानदार सवाल है और प्रश्न यहीं जाकर चिपकेगा आपके पेपर में, चिपकेगा मतलब यहीं जाकर टकराएगा, ठीक है। लो सर देखो यहाँ पर, यहाँ बोल रहा है कि दो घन बराबर है, ठीक है, दो घन बराबर होगा ना, और दोनों को सटियाएंगे, जब दोनों को सटियाएंगे घना घनवा का ना, तो वो बन जाएगा घनाभ। क्या बन जाएगा? घनाभ। दो को लड़का लड़की है ना, दोनों सटियाएगा ना तो बन जाएगा पति पत्नी। वही गण क्या होगा, दो घन है और दोनों सटियाएगा तो हो जाएगा क्या, घनाभ हो जाएगा चेला। तो देखो यहाँ पर ये एक घन मैं बना रहा हूँ, ठीक है सर, लो ये घन बन गया, ठीक है। देखना यहाँ पर चला, देखना ये क्या बन गया आपका, तो आपका बन गया घन सर। देख रहे चेला, घन बन गया, ये घन बन गया। लो अच्छा, इस घनवा के भुजवा कितना है, तो कहोगे सर इसका भुजा जो है ना, भुजा आठ सेंटीमीटर है, मतलब हई लंबैया आठ इहो आठ, आ इसी के इसी के सेम आकार का सेम साइज का सर एक और घन ले आकर इधर से इसमें सटिया दिए हैं। तो सटियाएंगे तो क्या हो जाएगा सर, देख लो, देख लो क्या हो जाएगा सर, यहाँ पर सेम घन लेकर के आए हैं सर, तो लो देखो सटिया दिए हम, तो सटियाएंगे ना तो ये हो जाएगा, देख लो ये हो जाएगा सर, देख लो सटिया दिए ना, सटिया गया ना। तो अब देखो यहाँ से यहाँ तक ये घनाभ बन गया, क्या बन गया ये, घनाभ बन गया सर, क्या बन गया जी, तो घनाभ बन गया ये, देख लो ये पूरा क्या बन गया, घनाभ। तो आप लोगों को ऐसा बना लेना है, एग्जाम में प्रश्न आता है तो ठीक है, तो आप लोग ऐसा बना लेंगे, ठीक है। अब बोल रहा है कि ये तो आठ था सर, यहाँ से लेकर यहाँ तक आठ सेंटीमीटर, और फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या था सर, यहाँ से लेकर यहाँ तक, फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक सर आठ सेंटीमीटर था, यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो सर टोटल कितना हो जाएगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना हो जाएगा सर, आठ सेंटीमीटर हो जाएगा, आठ सेंटीमीटर होगा। आप ध्यान दीजिएगा सर, कि दो घन को जोड़ते हैं ना, घनाभ बनता है ना, तो उसका लंबाई जो होता है ना, उसका लंबाई जो होता है डबल हो जाता है। लंबाई क्या होता है, डबल होता है, लेकिन चौड़ैया और ऊंचैया दोनों सेम रहता है। तो लिखोगे सर यहाँ पर परिणामी घनाभ, परिणामी घनाभ, घनाभ का एल कितना होगा सर, लंबाई कितना होगा, तो सर आठ, सॉरी यहाँ पर आठ सोलह हो जाएगा, आठ सोलह। एल जो होगा सोलह सेंटीमीटर। अच्छा बी कितना होगा, मतलब चौड़ाई कितना होगा, वही चौड़ाई कितना होगा तो आठ ही रहेगा सर, कितना होगा आठ ही रहेगा। ऊंचाई कितना होगा तो भी आठ ही रहेगा सर। गुस्सा दिमाग में रे भैया वाह, ठीक है, हो गया ना। अब बोल रहा है घनाभ का क्या निकालना है सर, पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है। तो कहेगा सर हमको पता है घनाभ का, घनाभ का, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल जो होता है, नौवें में पढ़े हैं सर, फार्मूला होता है two into L B plus B H plus L H. इन होता है चला मान पटियाओ यहाँ पर, मान पटियाओ, देखो यहाँ पे एल कितना है सोलह, सोलह को यहाँ रख दो। बी कितना है, बी के टांग के लेके आओ आठ सेंटीमीटर, ठीक है, प्लस बी कितना है फिर आठ सेंटीमीटर, एच कितना है आठ सेंटीमीटर, एल कितना है सोलह सेंटीमीटर, एच कितना है आठ सेंटीमीटर। और लो गुणा करते हैं सर, ठीक है, गुणा करेंगे इसमें आप, तो गुणा करो, चलो देखो ये टू हो जाएगा। अगर सोलह आठ है, सोलह आठ कितना होता है, तो सोलह आठ होता है आपका एक सौ अट्ठाईस, ठीक है, एक सौ अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया, ठीक है, प्लस आठ में आठ से करें, गुणा करेंगे चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, सोलह आठ एक सौ चौवालीस, सॉरी एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर। अब सबको जोड़ेंगे सर, सबको जोड़ेंगे तो सबको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, तो जोड़ोगे सर तो बाहर यहाँ पर दो आएगा, इसको जोड़ लो, इसको जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा आपको, जोड़ लो आठ छः आठ चार बारह, अब बारह गो आ आठ गो बीस कर जीरो, हाथ में लगल कितना दो, आ दू गो आ छः गो आठ गो, आठ गो दू गो दस गो आ दू बारह गो, हाथ में लगल एक, एक, ठीक है, तो एक आ एक कितना हो गया दो, आ दो कितना हो गया तीन, यानी तीन सौ बीस सेंटीमीटर के स्क्वायर। इसको जोड़ लीजिएगा यहाँ पर, थोड़ा यहाँ पर जोड़ सही हुआ ना, हाँ चलो सही हुआ है, जोड़ आपका क्या हुआ है, सही हुआ है। अब गुणा कर देंगे दो से तो कितना हो जाएगा छः सौ, छः सौ चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। लो इसका आंसर आ गया, बताओ गया कि नहीं गया दिमाग में, जल्दी बताओ गया कि नहीं गया रे भाई। छः सौ चालीस इसका आंसर होगा सेंटीमीटर स्क्वायर। किस क्या निकाल लेंगे सर, घना आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल। अभी एक बाकी है, एगो बाकी कौन है, आयतन। क्या है, आयतन। तो आयतन का फार्मूला तुमको मालूम ही होगा सर, एल गुणे बी गुणे एच।
आयतन, आयतन का फॉर्मूला मालूम होगा एल गुणे बी गुणे एच। मान यहाँ पटिया देना है, मान यहाँ पर पटिया देना है सर, सेंटीमीटर गुणे आठ सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर। अब इसे गुणा करके आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में करो फटाक फटाक से। सब हम ही करेंगे, कितना मेहनत कर रहे हैं सब हम ही करेंगे, आप लोग नहीं करोगे, आप लोग करना पड़ेगा इसे। आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना पड़ेगा, जो नहीं लिखेगा ना, क्या कहे नहीं लिखेगा ना, वो उसका नंबर कब आएगा। जल्दी यहाँ पर इसका कमेंट करो गुणा करके, ठीक है, लिखना है। देखो मैं इसलिए कह कह रहा हूँ कि नंबर कम आएगा, ऐसा कोई बात नहीं है, हम आपसे ठीक ही है, आपको नंबर अच्छा आए, लेकिन ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है इसका आंसर। समझ में आया है? तो इस तरह का प्रश्न आपके एग्जाम में आएगा तो बताओ छूट जाएगा क्या? बताओ तो हम थोड़ा देख रहे आपको छूट जाएगा, नहीं छूटेगा ना। ऐसा प्रश्न बनाओ कि आवते आओ हम थोड़ा अस्त्र शस्त्र हमारे लगे बा मारे में क्या चल जीवे थे रणभूमि से बाहर, ठीक है। आगे चले तो देखते हैं आपका क्वेश्चन थ्री क्या है। तो तीसरा प्रश्न है सर, देखिए प्रश्न आपके बोल रहा है कि 2.7 पर ऊपर बार है को भिन्न के सरलतम रूप में लिखना है सर, ठीक है। काफी शानदार सवाल है ये प्रश्न, ये मोहर मार लो, ठेप्पा मार लो कि प्रश्न आएगा ये, ठीक है, मोहर मार लो कि प्रश्न आएगा, ठीक। इसको हम चाहें तो इसका एक सेकंड में इसका इसका आंसर हम बोल सकते हैं कि पच्चीस बटा नौ आएगा इसका आंसर। लेकिन सर इसको सब्जेक्टिव में बनाना है तो सब्जेक्टिव में किस तरह करेंगे सर? आपको ट्रिक ही बताएंगे, ये ऑब्जेक्टिव में भी बहुत पूछा जाता है, तो आपको ट्रिक बताएंगे इसका आंसर किस तरह से आप लोग निकाल लेंगे सेकेंडों में सर, ठीक है। चलिए देखते हैं आपका कि क्या करेंगे। तो आपको मैं ट्रिक ही बताऊंगा और इसको आपको सब्जेक्टिव में सॉल्व करने के लिए भी बताऊंगा, ठीक है। और चलिए देखते हैं आपका ये इसे किस प्रकार से हम लोग सॉल्व करेंगे, पहले इसको डिटेल में, उसके बाद से इसको हम ट्रिक किस तरह से इसमें आप लोग यूज कर सकते हो, ठीक है। तो देखो यहाँ पर प्रश्न क्या बोल रहा है यहाँ पे कि 2.7 के ऊपर क्या है आपके बार है, और इसको क्या करना है आपको, आपको सरलतम भिन्न के रूप में बदलना है। तो क्या करेंगे सर, पहले यहाँ पर देखो, सबसे पहले आपको मानेंगे, लिखेंगे माना, माना कि सर, माना कि x बराबर कितना हो गया 2.7, ठीक है। अब देखो सर 7 के ऊपर बार है, इसका मतलब हम 7 को बार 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 हजार बार लिख सकते हैं, लेकिन हजार पर काम ही नहीं है। आप मात्र दो बार लिखो या तीन बार लिखो, दो बार लिखो और तीन बार लिखो, और dot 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 कर लो, कर लिया। अब देखो ध्यान दीजिएगा, इसको क्या मानना है आपको, समीकरण नंबर एक मानना है।
अब ध्यान दीजिएगा, पॉइंट जितना संख्या के ऊपर बार होगा ना उसी से गुणा करना है। समीकरण एक में दाएं दोनों तरफ गुणा करना है। लिखे लिखेंगे अगर समीकरण अगर एक वो बार है तो दस से गुणा करेंगे, मैं दो अंक वो बार है तो सौ से गुणा करेंगे, तीन अंक वो बार है तो हजार से गुणा करेंगे। तो बताओ कितने अंक पर बार है, तो आपके एक अंक पर बार है तो दस से गुणा करेंगे। दो अंक पर अगर बार रहता तो हम लोग सौ से गुणा करते हैं, ठीक है, दो जीरो लगा गुणा करते हैं। अगर तीन अंक पर बार होता सर तो हम लोग एक हज़ार से गुणा करते हैं, लेकिन यहाँ पर एक अंक पर बार है तो हम लोग एक अंक पर बार है तो इसको हम दस बार दस से गुणा करेंगे। लिखेंगे कि दोनों तरफ, दोनों तरफ रे भाई दस से गुणा करने पर, दस से गुणा करने पर, तो दस से गुणा करेंगे दस एक्स हो जाएगा। अब इधर दस से गुणा करेंगे तो पॉइंट वाले अंक में सर गुणा करते हैं दस से ना, या जीरो वाले संख्या से, तो जितना जीरो रहता है ना उतना जीरो दाहिना साइड पॉइंट भाग जाता है। तो देखो जीरो कितना इसमें है, एगो है ना, तो ये पॉइंट ना दाहिने साइड एगो अंक के भाग जाएगा। तो अब जो पॉइंट यहाँ पर नहीं टंगले टंगले यहाँ पर आ जाएगा, पटाख से यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो टू पॉइंट सेवन नहीं, पहले टू सेवन यहाँ पॉइंट यहाँ आ जाएगा, फिर सेवन सेवन हो जाएगा, इस तरह से आपके हो जाएगा। अब देखो पॉइंट के बाद तुम सेवन कितना बढ़ सकते हो, जितना चाहो उतना, यहाँ डॉट है तो हमने यहाँ पर देखो इस पॉइंट के बाद तीन को सात है, तो इस पॉइंट के बाद भी हमने यहाँ पर तीन को सात कर सकते हैं आराम से, ठीक है। चलो इसको का मान लिया समीकरण दो, बस सवाल बन चुका है। समीकरण दो में से समीकरण एक को घटाव करना है। लिखेंगे यहाँ पर समीकरण दो, समीकरण दो में से समीकरण एक को घटाने पर, घटाने पर समीकरण दो लिखूं, टेन एक्स बराबर twenty seven point seven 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 dot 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 dot, और समीकरण वन क्या है आपका, एक्स बराबर two point seven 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 seven. घटाएंगे सर इसको, ठीक है। देखो ये पॉइंट के बाद इसमें सब सेवन सेवन है, पॉइंट के बाद इसमें सब सेवन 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 है, तो ये कट जाएंगे, ठीक है। ये आपके जो उधर पॉइंट के बाद वाला सब कट गए, ठीक है। अब ये पॉइंट के बाद नहीं लिखाएगा। अब देखो सत्ताईस, सात में से दो घटेगा तो आपका पाँच आएगा, और ये दो का दो यानी पच्चीस हो गया। इधर घटाएंगे कितना आएगा आपका ये, तो आपके नाइन एक्स आ जाएगा। एक्स निकलने कितना आ गया, पच्चीस बटा के नौ आ गया। यही आपका क्या हो जाएगा, भिन्न हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर आपका पच्चीस बटा नौ हो जाएगा। ये रहा सर आपका डिटेलिंग रहा। डिटेल में ये क्या रहा बताओ, डिटेल में अगर आपका सब्जेक्टिव में रहेगा तो डिटेल में बनाएंगे डिटेल लगाकर इस तरह से। लेकिन सर आपके ऑब्जेक्टिव में आ जाएगा ना तो इतना नहीं कर रहा है तोरा, इतना करेगा ना चल जाएगा हनुमान गियर में। करना क्या है देखो ट्वेंटी है ना, इसको सेम लिख दो, पॉइंट हटा करके बार हटा करके खड़ा कर देंगे इसे, यानी 2.7 पर बार है, पॉइंट हटाकर बार हटाकर खड़ा कर दिए, ठीक। अब घटाव करेंगे सर, क्या करेंगे घटाव, जिस पर बार नहीं होगा उस अंक को घटाव कर देंगे। किस पर बार नहीं है तो दो पर बार नहीं है, दो को घटाव कर देंगे। अब बटियाएंगे मतलब बाटा में, जिस जितना अंक पर बार होगा उतना बार नौ लिखना है। अगर एक अंक पर बार रहेगा तो एक बार नौ और दो अंक पर बार रहेगा तो दो बार नौ, तो एक ही अंक पर बार है तो नीचे भर दो नौ। लो आंसर आ गया कितना, पच्चीस बटा नौ आ गया। ये ट्रिक रहा सर, ये क्या रहा सर, ट्रिक रहा। तो अगर आपके ऑब्जेक्टिव टाइप में प्रश्न आएंगे तो इस ट्रिक का यूज करके ऐसे प्रश्नों को आप लोग धुआं धुआं उड़ा सकते हो सर। आया समझ में? तो ये रहा आपके सब्जेक्टिव के लिए, ये रहा ऑब्जेक्टिव के लिए। यही हमारे पास फायदा है कि हम आपको जहां ट्रिक लगने वाला होता है वहां ट्रिक लगा करके उसको एकदम छोटा कर देते हैं, ताकि ऑब्जेक्टिव में आए तो हमारा बच्चा उस सवाल को जाए तो धुआं धुआं करके आए। ठीक है, समझ में आया? चलिए देखते हैं आपका क्वेश्चन नंबर चार क्या है। नेक्स्ट सवाल देखिए सर, क्वेश्चन नंबर चार क्या बोल रहा है। प्रश्न बोल रहा है कि two tan square forty five degree plus cos square तीस डिग्री माइनस साइन स्क्वायर साठ डिग्री। काफी शानदार सवाल है, काफी आसान है सवाल, और ये प्रश्न आपके आएंगे सर। ठीक है, तो अब देखो इसको कौन सॉल्व करेगा, जिसको डिग्री के मान मालूम होगा। जिसको डिग्री के मान नहीं मालूम होगा उसको डिग्री के बुखार लग जाएगा एग्जाम में। क्यों कि डिग्री के मान उसका मालूम नहीं है तो वो बने भी नहीं करेगा, वो जाकर भगवाएगा वहां पर, का रही का रही का रही, चार नंबर गियर में वह जाएगी। तो इसलिए मैथ हमने हमने आपको पिछले क्लास में बताया था कि मैथ को बिना फार्मूला याद किए आप कुछ नहीं उखाड़ सकते हो, इसलिए फार्मूला आप लोग याद करो। ठीक है, मान भरेंगे सर, इसका मान निकालना है टू, और टेनवा के मान होता है टनटना कर एक, कितना होता है टेन के मान टनटना करके एक होता है, टेन फोर्टी फाइव पर सर। ठीक है, टेन स्क्वायर। और देखो कॉस तीस का मान कितना होता है तो रूट थ्री बटा दो होता है इसका स्क्वायर, और जो सर कॉस तीस पर होता है ना वही साइन साठ में होता है sir ji, root three by two का होल वर्ग। अब देखो इससे ही कट गया सर, इससे ही कट गया क्योंकि सेम अंक है, रूट तीन का स्क्वायर करेंगे वही आएगा, ये दोनों सेम है, स्क्वायर करने पर वही आएगा, तो प्लस माइनस दोनों कट जाएंगे। अब क्या बचेंगे दो, एक के स्क्वायर सर एक होता है, गुणा कर लो सर कितना आ गया इसका, दो आंसर आ गया। बताओ बोलो, गुस्सा गुस्सा के नहीं तो उनको दुखाया नहीं दुखाएगा, एकदम जाएगा आराम से जाने दो, तो उनको नहीं दुखाएगा। देख लो आंसर आया, पूरा दिमाग में जाएगा, टेंशन नहीं आओ मत। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। पांचवा प्रश्न देखिए सर, पांचवा प्रश्न बोल रहा है कि बताइए सर कि फाइव कॉस स्क्वायर साठ degree plus four sec square तीस degree minus tan square forty five degree बाटा साइन स्क्वायर तीस डिग्री प्लस कॉस स्क्वायर तीस डिग्री का मान निकालना है सर। डिग्री के मान आप लोग को याद कर लेना है सर, आपके फार्मूला में से आपको पंद्रह प्रश्न ऐसे होंगे, आपके मैथ के पूरा फार्मूला मतलब कि दस से पंद्रह प्रश्न आपके रहेंगे कि फार्मूला से आएंगे ही, पक्का गारंटी है। इसलिए फार्मूला को याद करना जरूरी है, दिमाग में घुसा, ठीक बा। अब देखो इसका मान निकालना है, मान बढ़ते हैं सर। देखिए फाइव कॉस साठ के मान होता है सर वन बाई टू का होल वर्ग, ठीक है। ये हम अपने मन से नहीं भर दे रहे हैं, तो हरी बुकवा में दिहल है, वो जाकर वहां से तुम पढ़ो, ठीक है। प्लस फोर सेक तीस के मान कितना है sir, two by root three. Sec तीस पूछ रहा है तो सोचो ना कि सेकवा का उल्टा होता है कॉस, कॉस होता है कॉस, तो कॉस का तीस के मान कितना होता है रूट थ्री बाई टू, तो सेक कितना होगा two by root three sir square minus tan कितना होता है, टन टना कर एक होता है, टेन का मान फोर्टी फाइव पर टन टन करता है, टन टन खड़ा होता है, याद रखना। याद करने का तरीका एक हो गया कि टेन फोर्टी फाइव पर टेन का मान टन टना जाता है, ऊपर में है, ठीक है। अब देखो साइन तीस का मान कितना होता है वन बाई टू का होल वर्ग, ठीक है जी। अब देखो कॉस तीस का मान कितना होगा सर, तो यहाँ पर रूट थ्री बाई टू का होल वर्ग, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे आंसर आ जाएगा। देखो इतना हो गया सर। अब चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए फाइव का फाइव और एक का स्क्वायर एक, दो के स्क्वायर चार और प्लस फोर, दो के स्क्वायर फोर और रूट वाले के स्क्वायर करते हैं तो खाली रूट होता है सर, ठीक है। माइनस वन का स्क्वायर वन, बट्टा में क्या आ जाएगा सर देख लो, या बट्टा में क्या आ जाएगा एक के स्क्वायर एक, दो के स्क्वायर चार प्लस रूट तीन का स्क्वायर तीन, दो का स्क्वायर चार। अब सॉल्व करेंगे सर, देखो यहाँ पे ये बड़की बट्टा है, अब पाँच कम पाँच, बाटा में चार, चार चौक के सोलह, बाटा में तीन माइनस का एक, इसका एलसीएम कितना होगा सर, चार चार के एलसीएम चार हो जाएगा, ऊपर से आएगा एक प्लस तीन आ जाएगा, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा सर कि यहाँ पर ये बड़की वाला है, बड़की बाटा है, इसका ऊपरा छोटकी फिर नीचका छोटकी रे छोटकी छोटी, देखो यहाँ पे चार तीन के एलसीएम कितना हो गया बारह, चार तीन के बारह, पाँच तीन के पंद्रह और सोलह चौके चौंसठ माइनस बारह हो जाएगा, ठीक है। एलसीएम चार वन प्लस थ्री हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है ना, ठीक है। अब जोड़ लो पहले इसको, इसको अब जोड़ लो, ये जोड़ घटाव है रे, जोड़ घटाव है। देखो बट्टा में बारह है, ठीक है, और देखो इसको जोड़ने कितना आएगा नवासी, उनासी नहीं आएगा, सात उनासी आएगा, बट्टा माइनस बारह और ये चार चार कितना होगा चार आए चार, चार चार से काट के बना दो इसे आ चार, कट गया चार चार, खत्म कर कहानी खत्म। ऊपर क्या बचा सर, ऊपर बचा इसमें घटाएंगे तो घटाएंगे नौ में से दो घटाएगा तो कितना आएगा सात, ये हो जाएगा आपका छः सड़सठ, बट्टा में कितना आएगा बारह, और नीचवा वाला तक कट पट गया है, वो चल गया है अपने मामा की यहाँ चल गया है, इसको मतलब नहीं है। आंसर कितना आ गया सड़सठ बट्टा बारह, इसके आंसर आ गया सर। अच्छा एक हमको आप बात बताओ, एक और काम कर सकते थे यहाँ पर, तुम फार्मूला अगर याद किया होगा, sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है, थीटा सेम रहेगा, यहाँ पुट करोगे तो एक देगा मान, यानी यहाँ पर साठ डिग्री यहाँ पर साठ डिग्री अगर भरेगा तो एक आएगा। तो इस फार्मूला को हम लोग कौना दिन रात खाती याद के लिए बन हमने के अप्लाई कर दो यहाँ पे, साइन स्क्वायर तीस डिग्री कॉस स्क्वायर तीस डिग्री, नीचे वाला का मान क्या निकलेगा, एक निकलेगा, देखो कट कर एक निकला है। तो आप चाहो तो है इतना है जो नीला हुआ है, लीला और जो लीला रचाया हुआ है, इसे लीला को और तुम छोटा करके इसे गीला कर सकते हो। देखो देखो ये लीला जो हुआ है इसको हम लोग गीला करके पीला कर देंगे, देखो किस तरह से। देखो कहोगे सर ना कि एक काम करते हैं, ऊपर वाला मान भर दिए हैं, नीचे वाला मान सर ना हमको मुँह भरने में दी आप उतना करेंगे तो बहुत लंबा चौड़ा हो जाएगा। तो फॉर्मूला याद किया है, कहना सर काम करते हैं साइन स्क्वायर तीस और कॉस स्क्वायर तीस ये दोनों को हम एक भरते हैं और लिखते हैं कौन चीज़ साइन स्क्वायर लिखेंगे चूँकि इधर साइड में कि sine square theta plus cos square theta कितना होता है, एक होता है, दिखा देंगे कि इसलिए हम यहाँ पर हम वन भरे हुए आराम से बन गया। लो देख लो कितना आ गया बताओ, पाँच एक के स्क्वायर एक बटा चार प्लस चार और चार बटा तीन और माइनस एक, और नीचे के एक को तो हम भेजते हैं दिल्ली, तुम घर दिल्ली में जाओ तो दिल्ली में जो है ना मतलब होते हैं, ठीक बा। अब देख तो आंसर आया कितना, नीचे के एक छोड़ देंगे छूट जाएगा पाँच बटा चार और सोलह बटा तीन माइनस का एक, एलसीएम निकाल लेंगे बारह, चार तीन के बारह, पाँच तीन के पंद्रह और तीन चौके बारह, चौके सोलह चौके चौंसठ माइनस कितना हो गया बारह, और घाटा सटाया कितना आएगा बारह सड़सठ बटा बारह आया समझ में। तो कुछ इसमें काट छाट हुआ तो इतना तन छोट हुआ कि नहीं, दो स्टेप तन छोट हो गया सर, ठीक है। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं आपका क्वेश्चन नंबर सेवन सिक्स क्या है। तो आपका नेक्स्ट सवाल है, बोल रहा है कि बताइए कि P के किन मानों के लिए p x square minus five x plus three के मूल बराबर होंगे। मूल बराबर होगा सर, तो ध्यान देना, मूल मत बराबर होगा ना तो बी बेचक, बी बेचक जो होता है, विवेकवा जो होता है, यानी बड़का D O B square minus four A C, इसका फॉर्मूला होता है वो जीरो के बराबर होला। कवना के बराबर होला, जीरो के बराबर होता है। जब मूल बराबर होता है तो डी का मान जीरो के बराबर छः आया समझ में, ठीक है जी। अब देखो ये ए का मान हो गया, ये बी का मान हो गया, ये सी के मान हो गया, ठीक है। ए के मान पी, बी के मान माइनस पाँच, सी के मान तीन। तो ये मानवा को यहाँ पर लिया लिया कर टांग टांग के यहाँ रखेंगे। लो पहले टांग दिए माइनस पाँच को तो पाँच के स्क्वायर, ठीक है, माइनस माइनस फोर, ए कितना है पी, सी कितना है थ्री, बराबर कितना जीरो, माइनस पाँच के स्क्वायर कितना हो चला पच्चीस, और चार तीन के बारह पी, बारह पी बराबर जीरो। अब इसको पच्चीस को नौ बांध टपाएंगे, बांध मतलब फ्लाई ओवर से देख लो, बांध है ही है बराबर, तो इस पच्चीस को टांग करके एक ले बांधा ओह पार, ठीक है। तो क्या हो जाएगा माइनस बारह पी, तो बांध के उस टाइप टपाएंगे इसको तो माइनस पच्चीस हो जाएगा सर। और माइनस से माइनस पी निकालेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस पच्चीस बटा बा माइनस बारह हो जाएगा, रुक रे सीधा देना, पी निकालेंगे तो बड़ा ए ससुर है ना, माइनस पच्चीस बाटा में माइनस बारह आएगा। अब काट छाट करेंगे सर, देखो पच्चीस बारह में कोई कॉमन नहीं मिल रहा है, नहीं कटेगा। अब माइनस कॉमन दिखाई दे रहा है, ऊपर ऊपर दोनों में कम माइनस है, तो इस माइनस से माइनस कट करके ये क्या करेगा, दांत चियार देगा। आंसर आ गया पच्चीस बटा बारह, पच्चीस बटा बारह आंसर आ गया। तो ऐसे सवालों को आप लोग सॉल्व कर लोगे ना, जब ऐसा ही आपको सवाल आएगा कि बताओ कि इसका मूल बराबर है, तो यहाँ पी दिया है, हो सकता है कि यहाँ पर आपको पी के जगह पर के भी दे सकता है, ठीक है, ए भी दे सकता है, ठीक है, जो उसको इच्छा कर दे सकता है। लेकिन सवाल आपको इस तरह से रहेंगे आपके एग्जाम में, हंड्रेड परसेंट ठोक के ले लो, मोहर मार के ले लो, ठेपा मार लो, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात क्या है। तो क्वेश्चन नंबर आठ बोल रहा है, देखो कितना शानदार प्रश्न है। बोल रहा है ना कि दो संख्याओं का योगफल दिया है सत्ताईस एवं गुणनफल एक सौ बिरासी है, तो संख्याएं निकलना है सर। देखो दो संख्याओं को जोड़ कर दिया है सत्ताईस, तो हम लोग क्या मानेंगे सर, देख लो हल करेंगे इसका, माना पहली संख्या, माना कि पहली संख्या, पहली संख्या जो है वो क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। दूसरी संख्या क्या हो जाएगी सर, दूसरी संख्या जब एक को एक्स हो गया है तो इनका योगफल जो होगा उसमें से पहली संख्या को घटाएंगे सर, तो एक फल सत्ताईस से घटाएंगे माइनस सिक्स, यानी पहली संख्या एक्स हो गया और सेकेंड नंबर क्या हो गया आपका सत्ताईस माइनस सिक्स हो गया सर, ठीक है। अब आओ देखो इनका गुणनफल कितना एक सौ बयासी, यानी प्रश्न से क्या लिखेंगे, प्रश्न से, यानी दोनों का गुणा करने पर कितना आना चाहिए एक सौ बिरासी। तो हमने माना है कि एक्स है और सत्ताईस माइनस एक्स है, दोनों को गुणा करेंगे तो एक्स में गुणा कर देंगे सत्ताईस माइनस एक्स के साथ, और किसके बराबर हो गया एक सौ बिरासी के बराबर हो गया। ये बोल रहा था क्वेश्चन के बराबर है उसके, ठीक है। अब गुणा करेंगे, एक्स से गुणा करेंगे सत्ताईस में तो सत्ताईस एक्स हो जाएगा, ठीक है, और एक्स से गुणा करेंगे माइनस तो माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा सर, ठीक है, बराबर एक सौ बिरासी हो जाएगा। अब टांग टांग के एक साइड करेंगे, किसको टांगना है तो आप लोगों को इसका जो जनरल फॉर्म होता है द्विघात समीकरण का उस रूप में लेकर के आना पड़ेगा। तो कैसे लेकर के आएंगे देखिएगा। अब देखो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि इसको मैं कर रहा हूँ उस साइड, इसको मैं कर रहा हूँ उस साइड, तो क्या हो जाएगा, ये माइनस है वो हो जाएगा प्लस में। देखो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, इसको भी मैं कर रहा हूँ बराबर के उस साइड कर रहा हूँ उस साइड, ठीक है। तो देखो तो माइनस सत्ताईस एक्स, आप पहले ही से एक सौ बिरासी प्लस में एक सौ बिरासी, तो अब बताओ सर इधर बराबर किधर क्या बचा, जीरो बचा, क्योंकि मैं सबको मैं उठा उठा करके टांग टांग के फेंकले मैंने दोनों साइड में उठानी कितना के पहले माइनस एक्स करके अली है एक हम बचा हुआ है नहीं आ गई प्लस में, फिर सत्ताईस को उठाएं और फिर एक हम बचा हुआ होने गल माइनस में, तो इन्हें क्या बच गई जीरो, तो बराबर के जीरो बराबर में इन्हें जीरो लिखो और चाहे बराबर में यहाँ जीरो लिखो, बात दोनों एक ही है। तो हम लोग सुविधा के लिए हमें लोग इधर लिखेंगे जीरो को, ठीक है। अब चलो इसको फर्स्ट इंटू लास्ट तोड़ेंगे सर, गुणखंड करेंगे, एक्स स्क्वायर और प्लस एक सौ बिरासी बराबर जीरो, माइनस सत्ताईस को ऐसा तोड़ देना है दो भाग में, कि गुणा करने पे कितना है एक सौ बिरासी, तो क्या हो जाएगा आपके दस तेरह और चौदह, क्या हो जाएगा तेरह और चौदह, माइनस तेरह एक्स और माइनस चौदह एक्स में तोड़ेंगे तो माइनस तेरह को और चौदह को माइनस सत्ताईस को आप दोनों में गुणा करेंगे कितना आएगा, एक सौ बिरासी आ जाएगा। अब ले कमाना एक्स कौन मिल रहा है एक्स माइनस तेरह, चौदह कौन मिल रहा है तो एक्स माइनस, अब देखो भाग मत करो, माइनस चौदह कमान लिया है ना तो अब भाग मत करो, तुम जो यहाँ पर लिखा है ना वही लिख दो, क्योंकि यही भी करेंगे वो क्या लिखा है तेरह, तेरह लिख देंगे यहाँ पर, ठीक है, बराबर में जीरो। एक्स निकाल लेंगे सर तो आपके एक्स, एक्स एक जो ब्रैकेट में मिला है दो बार उसको एक बार लिखेंगे, हाँ, देखो दो बार है ना, इसको एक बार एक्स माइनस तेरह, इसके बाहर क्या है एक्स, इसके बाहर क्या है माइनस चौदह लिख देंगे, घेर देंगे इसको, बराबर में जीरो। अब इस जीरो को एक साथ इसके साथ, एक बार इसके साथ, एक बार इसके साथ, तो क्या हो जाएगा एक्स माइनस तेरह बराबर का होगा जीरो, तो एक्स बराबर कितना हो गया तेरह, ठीक है, एक्स माइनस चौदह बराबर हो गया जीरो, तो एक्स बराबर कितना हो गया चौदह हो गया। तो आपका आ गया पहला संख्या निकल के आ गया, यानी पहला संख्या निकला कौन सी तेरह। अच्छा एक्स के मान दो बढ़ा रहा है तो अगर पहला संख्या तेरह होगा तो दूसरा संख्या चौदह होगा। यहाँ लिख लो, यहाँ पर देख लो, लिखो यदि, यदि पहली संख्या, पहली संख्या एक्स तेरह होगी तो, तो दूसरी संख्या, दूसरी संख्या क्या हो जाएगी, तो सत्ताईस में से तेरह घट जाएगा कितना आएगा चौदह हो जाएगा, ठीक है, यही आंसर होगा। या फिर लिख सकते हो कि यदि पहली संख्या चौदह होगी तो दूसरी संख्या क्या होगी तेरह होगी, एक इसमें से एक होगा, एक कोई होगा। जब तेरह होगा पहला तो दूसरा हो जाएगा चौदह। और जब यदि फिर लिख दो यहाँ पर, चलो लिखते हैं, यदि पहली संख्या, पहली संख्या चौदह है तो दूसरी संख्या कितना होगा, तेरह हो जाएगा। घटाएंगे तो इसमें से सत्ताईस में चौदह घटाएंगे तो नहीं ना आएगा। तो इस तरह से इसका आंसर हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, घुसा दिमाग में, आया समझ में, ठीक है, बहुत अच्छा। तो सात तो क्वेश्चन हो गया। चलिए देखते हैं क्वेश्चन आठ किया है आपका। अगला प्रश्न है सर, बोल रहा है कि उस समांतर श्रेणी का सार्व अंतर एन डी को निकाल देना है जिसका ग्यारहवां पद कितना है, अड़तीस है, और उसका सोलहवां पद कितना है, तिहत्तर है। देखिए सर, यहाँ पर हमको हल करना है कि ग्यारहवां पद मतलब कि ए ग्यारह जो है वो कितना है, अड़तीस के बराबर है। वो क्या है, अड़तीस के बराबर है। तो एक चीज़ बताओ सर, क्या हम लोग बताओ कि ए ग्यारह को हम लोग ए ग्यारह लिख करके यहाँ पर ऐसा कर सकते हैं? बताओ, ए ग्यारह को हम लोग लिख देंगे किस तरह, ए प्लस दस डी, कितना, दस डी, ए प्लस कितना, दस डी। या ऐसा ही बनाओ, चलो भाई ऐसा ही बनाओ, चलो ए प्लस कितना, दस डी, एक कम करके, एक कम करके इसमें डी लगाएंगे, डी बराबर कितना आपका अड़तीस है सर, समीकरण एक मानेंगे। और बोल रहा है सोलहवां पद कितना है, तिहत्तर है, तो ए सोलह दे रखा है सेवेंटी थ्री, तो इसको हम लिख सकते हैं ए प्लस इससे कम करेंगे पंद्रह डी बराबर कितना होगा, तिहत्तर हो जाएगा। समीकरण कितना मानेंगे, दो मानेंगे। अब समीकरण एक में से समीकरण दो घटाएंगे, देखो यहाँ पर ए बराबर है तो ए से ए टिचू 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 हो जाएगा भाई। समीकरण एक घटाओ समीकरण दो, आप लोग यहाँ पर लिख देना, ठीक है, आप लोग एग्जाम में लिखना है, मैं शॉर्ट में करना हूँ यहाँ पर, लेकिन एग्जाम में लिखना है। समीकरण एक में समीकरण दो को घटाने पर समीकरण एक कितना है, ए प्लस दस डी, ए प्लस दस डी बराबर अड़तीस और बट्टा ए प्लस पंद्रह डी बराबर कितना, तिहत्तर। घटाएंगे माइनस माइनस माइनस, ए से ए टिचू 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 गया, टेन डी में से पंद्रह डी तो आ जाएगा माइनस फाइव डी, घटाएंगे कितना आएगा फाइव ए, इसका तिहत्तर में से घटाएंगे और तीस तो आ गया फाइव, और ये आ गया कितना आपके थ्री, यानी थर्टी फाइव नेगेटिव आएगा, ठीक है। माइनस से माइनस कट गया और पाँच सात पैंतीस कट गया, यानी डी कितना आ गया, सेवन आ गया। और हमको क्या निकालना है सर, तो हमको सार्व अंतर डी ही निकालना है, प्रथम पद नहीं निकालना है सर, हमको सार्व अंतर ही निकालना है। आंसर आ गया। अच्छा, अगर कहता कि उस समांतर श्रेणी को निकाले जिसका ग्यारहवां पद अड़तीस है, सोलहवां पद तिहत्तर है, तो हम लोग डी निकाले हैं और फिर समीकरण में इसका डी के मान भरेंगे तब ए के मान निकलेगा। किसके मान निकलेगा, ए के मान। उसके बाद से ए में डी को हम लोग जोड़ जोड़ करके A one A two A three निकाल करके हम लोग सबको लिख देंगे। बताओ समझ में आ गया है ना। तो ये इसका ये फाइनल इसका आंसर आ गया डी के मान। अगर इसका समांतर श्रेणी निकालना होता तो क्या करते हैं, इस डी के मान को हम लोग समीकरण एक चाहे दो में रखते और ए के मान को फाइंड करते और फिर यहाँ पर पहला पद दूसरा पद तीसरा पद निकाल कर यहाँ पर लिखते हैं कि इसका समांतर श्रेणी क्या है।
आ गया समझ में? बिल्कुल आ गया होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं आपका क्वेश्चन नाइन क्या है। नेक्स्ट सवाल देखिए, प्रश्न बोल रहा है कि एपी दो चार छ आठ का ग्यारहवां पद कितना होगा? अरे भाई तो देखो काफी शानदार प्रश्न है और लॉलीपॉप मतलब हॉलीवुड टाइप का प्रश्न है, ये सही आंसर दिखाई दे रहा है। देखो क्या करेंगे, ए बराबर टू दिया है सर, ए बराबर टू और डी निकालेंगे A two minus A one करके, ए टू दिया है फोर और ए वन दिया है आपके टू, डी आ गया टू, ठीक है। और एन दिया है कितना सर, ग्यारह दिया है, चूंकि हम जानते हैं कि ए एन बराबर कितना होता है, A plus N minus one into D होता है। ए एन का मान भरेंगे ग्यारह सर और ए का मान भरेंगे टू और प्लस आपका एन ग्यारह है माइनस वन और डी आपका टू है, भर दिए। चलो चलो करो, दो ग्यारह में से एक घटे कितना आएगा दस इंटू टू, दस दूनी का बीस और बीस दो बाईस हो गया। नहीं आया समझ में, समझो हमने ए एन का फार्मूला पढ़ा है, ए एन बराबर A plus N minus one into D, तो ए को ए भर दिए, एन के मान ग्यारह भर दिए, बराबर के बराबर दो, ए के मान कितना है दो है तो यहाँ पर दो भर दिए, यहाँ प्लस का प्लस ब्रैकेट का ब्रैकेट, यहाँ पर एन कितना है तो एन का मान भाई ग्यारह है, ग्यारह भर दिए, माइनस का माइनस एक भर दिए, इंटू और इंटू में डी है, डी कितना है डी के मान टू है भर दिए, और दो का दो प्लस का प्लस दस, ग्यारह में से एक घटा दस इंटू टू, दस दूनी के बीस, दो, बीस दो कितना हो गया बाईस आंसर आ गया इसका। कितना आराम से बन गया, ठीक है। आपके दस नंबर बोल रहा है कि यदि थीटा बराबर थर्टी डिग्री है तो सिद्ध करना है four cos cube theta minus three cos theta बराबर जीरो सर, ठीक है। देखो तो लिखेंगे सर आराम से एल एच एस से, एल एच एस से पहले यहाँ पर लिखेंगे हल एल एच एस से, तो देखो एल एच एस क्या है तो आपके फोर है, क्या है आपका फोर कॉस क्यू है, कॉस क्यू थीटा का मान कितना भरना है थर्टी भरना है, यहाँ थर्टी भर दिए माइनस थ्री कॉस आपका थीटा का मान कितना भरना है थर्टी भरना है, ठीक है जी। अब ध्यान दीजिएगा फोर कॉस थर्टी के मान कितना होता है चला बताओ, ये चला इसका मान होता है रूट थ्री बाई टू का होल वर्ग रे, होल वर्ग नहीं क्यू है तो क्यू करेंगे, ठीक है। थ्री इन टू और इसका रूट थ्री बाई कितना होगा आपके टू हो जाएगा। चलो अब क्यू करेंगे सर तो देखो फोर इंटू रूट थ्री कितना बार है तीन बार है, तो रूट थ्री में रूट थ्री में रूट थ्री में गुणा करेगा तो हर दो को मिला करके रूट नौ बनाएगा और रूट नौ का मान कितना होता है तीन होता है, और एक बटले रह जाएगा तो तीन रूट कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा। तो इसको क्यू करेंगे तो कितना आएगा तीन रूट तीन, आप नीचे वाले के क्यू करेंगे दो का तीन बार लिखेंगे गुणा करेंगे तो आठ आ जाएगा, माइनस इसका कितना होगा तीन रूट तीन बाटा कितना होगा दो हो जाएगा, ठीक है। अब ध्यान देना चार से देख लो भाई, चार से चार से आठ को काट पीट कर दो कितना आ गया दो, तो आंसर ऊपर हो गया कितना आपका तीन रूट तीन बटा में दो और माइनस तीन रूट तीन बटा में दो। अब देखो दोनों सेम संख्या है ना, दोनों सेम संख्या है, एगो प्लस में एगो माइनस में है। जब सेम संख्या रहता है और दोनों का चिन्ह उल्टा होता है तो आंख बंद करके काट देना है, ठीक। आंसर कितना आ गया, जीरो। ये जीरो देखो उधर आया है, आया है, क्या लिखेंगे R H S, R H S लिख देंगे, सिद्ध हुआ। क्या हुआ बताओ, सिद्ध हुआ। तो ये रहा आपका प्रश्न कितना नंबर, क्वेश्चन नंबर दस। अब चलिए मैं आप लोगों को देता हूँ होमवर्क। क्या आपको मैं होमवर्क दूंगा। देखो होमवर्क क्या रहेगा, ध्यान देना। होमवर्क रहेगा कि आप लोगों को करना क्या है। देखो तो आपका होमवर्क में क्या रहेगा, देखो ये इसका निकालना है एच सी एफ। देखिए ध्यान से, इसको कॉपी पर उतार लो और बनाना है इसे, अगर अच्छा नंबर लाना चाहते हो तो, ठीक है, ईमानदारी से बनाकर हम चेक करेंगे, आपको चेक करवाना है, मेरे पास आएगा। देखो ध्यान से, इसका यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से हम आपको पार्ट वन में पढ़ाए थे, इसका पार्ट वन है वीडियो, तो पार्ट वन का भी इसमें आपको कंप्लीट होते जाएगा और आपको जैसे जैसे आगे वीडियो बनाएंगे तो पिछले वाला हम आपको होमवर्क में देते रहेंगे सवाल को। तो इसका यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से तीनों सवालों को आप लोग के एच एफ निकालना है सर, और कॉपी पर लिख कर निकाल करके आप लोग को टेलीग्राम चैनल मेरा है, एगो मेन चैनल है जिसका लिंक यहाँ पर नीचे है, और एक आपका, ए, उसका ग्रुप है एगो, तो उस ग्रुप से आप जुड़ सकते हो और टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हो। तो टेलीग्राम के ग्रुप जो है उस पर आप जुड़ करके आप जब सर्च कीजिएगा उसको तो मिल जाएगा आपको, इसको बनाकर शेयर करना है, या हमें व्हाट्सअप करेंगे तो वो चेक कर लेंगे। अगर हम हमें आप व्हाट्सअप करते हैं तो भी मैं आपको चेक कर दूंगा कि आपका सवाल सही है कि गलती है, मैं चेक कर लूँगा, ठीक है। तो आप लोग इसका एच सी एफ निकालना है आप लोग को, आपके होमवर्क में क्वेश्चन रहेगा सर, ठीक है। तो आप लोग करोगे ना, बताओ पहले इसे करोगे ना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो सवाल को, करोगे ना, बहुत अच्छे बच्चे हो आप लोग, इसे ज़रूर करोगे, ठीक है। तो आपका आज के part 3 का ये पूरा का पूरा दस क्वेश्चन समाप्त हुआ। ईमानदारी से अच्छे बच्चे हो आप लोग, अच्छा नंबर लेके आना है, ईमानदारी से इस वीडियो को अपने पूरे whatsapp group में जितना फ्रेंड है सब में शेयर करना है, ठीक है। ठीक है, मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में। जय हिंद।